नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे omnicef o 50 dry syrup के बारे में। ओमनीसेफ ब्रांड नेम है, इसका कंपोजिशन cefixime है। इसके प्रत्येक पाँच एम एल में cefixime पचास एम जी पाया जाता है। इस सिरप को एरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो तीस एम एल के स्टेराइल वाटर के साथ कॉम्बी पैक के रूप में चौवन रुपया तैंतालीस पैसा के कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे omnicef o dry syrup का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसका उपयोग बच्चों में कितनी मात्रा में किया जाता है, कितने दिन तक किया जाता है तथा omnicef o dry syrup का उपयोग करने के बाद बच्चे को क्या-क्या परेशानियां हो सकता है, क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, omnicef o 50 dry syrup सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला दवा है। इसका कंपोजिशन cefixime, ये सिफेलोस्पोरिन्स नामक दवाओं के समूहों से संबंधित है। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो ग्राम निगेटिव तथा ग्राम पॉजिटिव दोनों बैक्टीरिया पर काफ़ी प्रभावकारी है। इसका उपयोग कई प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होने वाला बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे बच्चों में होने वाला सामान्य सर्दी जुकाम में जब किसी बच्चे को काफ़ी सर्दी खांसी होता है, नाक से पानी बहते रहता है, आंखें लाल हो जाता है, तब डॉक्टर किसी अच्छे कॉफ सिरप के साथ एंटीबायोटिक के रूप में omnicef o 50 dry syrup का उपयोग करवाते हैं। बच्चों में होने वाला गंभीर समस्या, जब किसी बच्चे को काफ़ी सर्दी के साथ बुखार आ जाता है, बलगम के अधिकता से सांस लेने में काफ़ी परेशानी होता है, पसलियाँ काफ़ी तेज़ी से चलने लगता है, जिस वजह से बच्चा बेचैन हो जाता है। इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर बुखार के दवा और अन्य उपयोगी दवा के साथ एंटीबायोटिक के रूप में omnicef o 50 dry syrup का उपयोग करवाते हैं। जब किसी बच्चे को काफ़ी खांसी होता है जो काफ़ी दवा करवाने के बाद भी ठीक नहीं होता है, तब डॉक्टर किसी अच्छे एंटी एलर्जिक दवा के साथ एंटीबायोटिक के रूप में इस सिरप को पिलवाते हैं, जिससे बच्चे का खांसी तुरंत ठीक हो जाता है। स्किन इन्फेक्शन में जब किसी बच्चे को धूल मिट्टी या किसी एलर्जी पैदा करने वाले वस्तु के शरीर से संपर्क आता है तो उनके चेहरे पे लाल लाल चकत्ता हो जाता है, जिसमें काफ़ी ईचिंग होते रहता है, काफ़ी दर्द और जलन होता है। इस समस्या को ठीक करने के लिए किसी अच्छे एंटी एलर्जिक दवा के साथ omnicef o dry syrup का उपयोग करवाया जाता है। UTI infection, urinary tract infection में पेशाब संक्रमण में जब किसी बच्चे को कम मात्रा में बार बार पेशाब होता है, जिसमें काफ़ी जलन होते रहता है, काफ़ी दर्द करते रहता है, तब डॉक्टर अल्का सिट्रल सिरप के साथ इस समस्या को ठीक करने के लिए omnicef o dry syrup का उपयोग करवाते हैं। इसका उपयोग सामान्यतः तथा गंभीर घाव को ठीक करने के लिए भी किया जाता है।
bone infection, eye infection तथा अन्य कई प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होने वाला बीमारी को ठीक करने के लिए omnicef o dry syrup का उपयोग करवाया जाता है। अब जानेंगे इस सिरप के डोजेज के बारे में, इसका उपयोग बच्चों में कैसे करवाया जाए। तो दोस्तों, cefixime को आठ M G पर के जी पर डे बराबर भागों में बांटकर दिया जाता है। अब जानेंगे omnicef o 50 dry syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस सिरप को पिलाने के बाद क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है, क्या-क्या परेशानियां हो सकता है। तो दोस्तों, इस सिरप को पिलाने के बाद बच्चे को उल्टी हो सकता है, दस्त लग सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है तथा अन्य कई प्रकार के प्रॉब्लम हो सकता है। अगर इनमें से किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो दवा देना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिलें ताकि उनको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। दोस्तों, omnicef o 50 dry syrup के बारे में और किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।